अगले पढ़ाव पर हैं चादकन जहां पर दीशा संबंधी प्रस्णों में हम दूरी ग्याद करना सीख रहे थे प्रिव्यस क्लास में आपने देखा कि दूरी ग्याद करने के लिए या दीशा ग्याद करने के लिए कितने important हैं आपके खीचे गए आरेक तो यदि दीसा संबंधी प्रस्टों में आपके आरेक हुद्सवल है आप आरेक बहुत अच्छा से खीश सकते हैं और साथी साथ आरेक के बाद यदि आप डायेक्शन पर अपनी कमांड हासिल करते हैं और साथी साथ आपको दाएं और बाएं का अच्छा कंसेप्ट आपने इजाद कर लिया है सीख लिया है तो डारेक्शन टेस्ट पर आप मास्टर हो सकते हैं चाथकें बहुत बहुत साथ करते हैं दूरी ग्याद करने कि आज की पूरी क्लास घंटे वर की क्लास हमारी जाएगी इसमें पूरी तरह से आज निचोड़ करके रखतेंगे इस चाप्टर को और कई बहतरिन कोशन आपके सामने प्रस्तूत करेंगे उमीद करते हैं कि इन तमाम प्रस्तों को आप बना करके अपने आप में बहुत एक कंफोर्टेबल फिल करेंगे और आप अपनी तियारी को एक नई दीशा और दर्शा देंगे आई आपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं और डिरेक्शन टेस्ट के अगले पड़ाव पर लेके चलते हैं जहां पर कल की क्लास को आगे बढ़ाएंगे जहां हम सब दूरी ग्याद करने के लिए सीख रहे थे कहानी वही है चाप्टिन डिरेक्शन टेस्ट का कोश्चन लिख चुके हैं बोर्ट पे कोश्चन को गौर की यह दे कितना बड़ा कोश्चन है अमीत एक निस्ची तस्थाने से उत्तर पुरू की दिशा में चलते हुए पांच मीटर की दूरी तैकर बिंदू B पर पहुंचता है वहाँ से वह पुरू की दिशा में चलता है तथा 8 मीटर की दूरी तैकरते हुए बिंदू C पर पहुंचता है C से वह दस्चिन पस्चिम की दिशा में जाते हुए A B के समान दूरी तैकर बिंदू D पर पहुंचता है आंत में वहाँ से वह प्रस्चिम की दिशा में मुड़कर प्रारंफिक बिंदू A पर पहुंचता है तो बताईए कि अमीद के द्वारा कुल कितनी दूरी तै की गई तथा कौन सी जयामीत ये आकृती दूरी तै करने के परिप्रेक्ष में बनाई गई देखिए दीशा समंदी प्रस्चिम में चादकन आरेक कितना माईने रखता है आपकी डाइग्राम कितनी माईने रखती है ये इस कोश्चन से समझा जाना चाहिए प्यारे बच्चों ऐसे प्रस्चनों का कोश्चन बहुत बहुत दिमाग से लगा कर देखिए और आप खुदगोर किजिए किसा कितने important इसके concept हो सकते हैं कितने important मेरा जो diagram हम लोग ही चेंगे वो कितना important हो सकता है आई ए कोश्चन का निरमान करते हैं एकदम direction टेस्च जबी बनाते हैं अपना सबसे पहले ये चीज़ लिख के रख लिया किजिए कौन सा East है, कौन सा West है, कौन सा North है और कौन सा South है, ये एकदम लिख करके रख लिया कीजिए अमीद एक निश्चित अस्थान A से उत्तर पुरू की दिशा में चलते हैं यहां से अमीद को उत्तर पुरू की दिशा में ले चलते हैं चलागे अमीद उत्तर पुरू की दिशा में तो अमीद एक निश्चित अस्थान A से उत्तर पुरू की दिशा में चलते हुए पाँच मीटर की दूरी तै करता है, यह जो भी लेता है, यह कितना दूरी तै कर रहा है, पाँच मीटर की दूरी तै कर, बिंदू B पर पहुंचता है, यहां से कहते हैं, वह बिंदू B पर पहुंच जाता है, वहां से वह पुरू की दिशा में चलता है, तथा आठ मीटर की दूरी तैय करता है, यहां से पूरु क्या होगा, यह वाला पूरु होजाएगा, देख लिजए यह दर पूरु होता है, यहां से वाल, हाँ, यह कितना दूरु तैय करता है, आठ मीटर चलता है, और वह कहां पर पहुंच जाता है, बिंदू C पर पहुंच जाता है, वहां से आपको मैंने पहले कहा, जहां से direction लेना वहीं पे चीत चीतर किजेगा, यह पर आपना कीजिए, रहे कि यह east है, यह west है, यह north है, यह south है, यह south west यह 16 प सिम हुआ ना, मैंने आपको कई बर कहा है, कि आपको जहां direction लेने में दिकत होता है, वहीं पर यह वाला चीतर बना लिया खिजेगा आपको डारिक्षन लेने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा सिम्पल सब वे है कि सर किधर दस्चिन पस्चिम होगा किसी से पूछने क्यों सकता नहीं कि ऐसे जा रहा है कि ऐसे जा रहा है कुछ नहीं बस अपना चित्र खिजे और उसी के धार पर यह ले रहेंगे ठीक है ना दस्चिन पस्चिम की दिसा में वहाँ सब दस्चिन पस्चिम की दिसा में जाते हुए एबी के समान दूरी तेकर एबी के समान यानि कि यह भी कितना हो गया पांच मिटे हो गया सबान दुरी तेकर बिंदू D पर पहुंचता है और इस बिंदू का नाम दिया हुआ है बिंदू D D पर पहुंच गया? आंत में वहां से वह पस्चिम के दिसा में मुड़कर प्रारंभिक बिंदू A पर पहुंचता है यहां से यह पस्चिम मुड़ता है, यहां से पस्चिम कुन सा होगा, यह वो लभाग पस्चिम होगा, यहां से वो पस्चिम मुड़ता है, और प्रारमभीक बिंदू यह पर पहुंचाता है, आप कुछ ने दिया हुआ है, बोलता है, कि बताए, तो देखे, यह पांच मीटर ये पांच मिटर, ये आठ मिटर तो obviously ये भी कितना होगा, आठ मिटर होगा और यहीं से देखने से ही लग गया हम लगों को है ना, थोड़ा सा इसको ख़ली ये अच्छा से इसको चितरों को बना दे हाँ, अभी सही होग्या ये है ना, ये C होग्या किलिल हो गया, मुद जाता है अब बताए, तो बताएए किमीत के दौरा कुل कितनी दूरी तैक गयी तो देखे, Safiye मेवीर कितना दूरी गया तो देखे,A से लेकर के बी तक अमीत कितना चला है, 5 मिटर पलस,B से सी लेकर कर अमीत कितना चला है, 8 मिटर पलस C से D तक Amit कितना चला है? 5 मिटर पलस A से D Amit कितना चलता है? 8 मिटर तो 5 और 5, 10 और 8, 18 और 8 कितना हो गया? 26 मिटर यानि Amit दोरा कुल तैकी गई दूरी कितनी हो गई? 26 मिटर ये तो निकल गया? वही कोशन पुछ रहा कि Amit ने बताएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए समलम तो नहीं है, समलम चतरबुज में एक हाइट होता है, यह है समानांतर चतरबुज, तो अंसर क्या हो गया, 26 मीटर समानांतर चतरबुज, आमने सामने की दोनों भुजा क्या है, एक दूसरे के शमानांतर है, अर्थात, अंसर आपका हो गया, 26 मीटर समानांतर चतरबुज अब देखिए, बच्चा, ये क्या होगा आप जैसे ही प्रस्ण आपको प्राप्त होता है तो आप देखते कि साथ क्या होगा है कि आप गबरा जाई यगा कि अरी पाप री पाप, इतना बड़ा कॉस्चिन इतना लंबा कॉस्चिन तो छोड़ो बाद में इसको देखेंगे, तो कुछ भी था, आप खुद बताएं कि हाँ सरी इस प्रस्न में, जरा सा भी कोई पढ़ाओ था, कोई बिंदू था, कुछ भी मुझे तो लगता है कि कुछ था ही नहीं प्रस्न में, बस सिंपली एक बच्चा ऐसे प्रस्नों को प बहुत जबरदस्त होनी चाहिए, नहीं तो देख लिजए कोशन कैसे पूस्ता कि कौन सी जयमिती आकृती बनेगी, जयमिती आकृती का ज्यान तो चुकि कॉम्पेडिशन की तियारी कर रहे हैं, तो मैस तो आपको एक साथ मिले के चलना पलेगा, तो तो आपको दिमाग मे हमसिभ हैं, एक आदमी अपने मकान से उत्तर की दिषा में दो मीटर चलता है, बस हिक्त् أम आरेए एक हम तो कहीं ए, सबसे पहले आपना एक अपने येख बना लेना है, इधर में पुरु इधर में पस्चिम इधर में उत्तर, इधर में दक्च्षिन यह आपका एकका की प एक डालेक्टर होगा, एक डालेक्षेन अपना माइन में बैठा करके रख लेना, दिमाग में है तो फिर उसको बनानी के हो सकता है, चुकि हम लोग पढ़ा रह होते हैं, तो बनाते हैं तो बनानी को सबस्कता नहीं है, एक आदमी अपने मकान से उत्तर की दिसा में दो मीटर चलता है, आपने कहा है, मकान से सपोज कि ये वैक्ति का मकान है तो यहां से दो मीटर ये चलता है, दो मीटर इसको चला दिये, दो मीटर बिचारा चल गया, तब वह पुरू की दिसा में मुड़ता है और तीन मीटर चलता है, यहां से वह पुरू की दिसा में मुड़ता है और 6 मीटर चलता है तो यह 2 है तो यहां से यह 6 मीटर चलता है अब देखें कितना काम करेंगे हम लोग यह 3 मीटर है तो यहां से लेकर यहां तक क्या दूरी एक इसको C ले लेते हैं यहां से यहां तक का दूरी दिया ये 2 मीटर है तो ये कितना हो गया 4 मेटर हो गया इतना काम देखिया अब्हमें से किये कोशन देखना कि अब जरुटने हम क्या-क्या कर सकते है तो वो कर लिजे अबने मुद से तो बताएं कि वह मकान से कितनी दूरी पर है तो मकान तो मेरा ये वला है ये वला मकान था यहां से ये कितनी दूरी पर है देखें ये दूरी निकानने के लिए क्या रहा है निकल जागा इसको माल लेते हैं D हमको निकानना है O D तो बताईए OD बराबर क्या होगा रूट अंडर Pythagoras बन्द चुका है तो किसका किसका SQ होगा 1 ठो CD का SQ अब पलस किसका OC का SQ CD कितना है 4 तो 4 का SQ पलस OC कितना है 3 का SQ रूट में है Pythagoras का फॉर्मला पढ़ा चुके थे 16 पलस 3 ती है 9 16 और 9 कितना होगे 25 अंसर कितना होगे 5 हम रहे युनिट कोँ चल रहा है 1 मीटर तो अंसर के चीज मैं आगया मीटर में देखे 5 मीटर को दिकत कितने असान तरीके से बस मैंने आपको कई बर का है कि अगर डागराम बच्चा अच्छा से बना लेता है कर उसको डागराम पर वो अच्छा काम कर लेता है तो फिर ऐसे कोसन लॉली कौप है थोड़ी सी तो अंडेस्टांडिंग चाहिए अंडेस्टांडिंग क्या चाहिए भाई कि हम अपने मन से यह 3 मीटर था तो यह 3 मीटर कर लिए, दो मीटर था तो यह 2 मीटर कर लिए, अब total 6 था तो यह 2 जब मिल गया है तो चार ही ने बचा, यह दोनों डियागराम कीच के इस तरह का एक आरेक की चितरन कर लिए, वो खुद बखुद हो जागा, आप को उसन भी बढ़ते, माले जा बखुद है, आप यह 2 माल लेते हैं, तो यह दूनों के चाहिते हैं, जरूरत यही है कि बस इंको थोड़ा सा अची तरीके से बनाने क्या हो सकता पड़ती है, चाद किन, ठीक है ना, अगले पढ़ा पर लेकर चलते हैं, अगले कोश्शन के और लेकर चलते हैं, चाद किन, जटकन अगले question पे हैं अगले पड़ाव पर हैं बहुत उच्छा question अज पूरी classic दम आपको जम के practice करा देंगे कभी भी मेरा बनाय हुआ हाल ने देखिएगा मैं आपको कई बर कहता हूँ कि जैसे ही question board में आप देखते हैं और मैं कहां गलती कर रहा था यह जिस जो बच्चा कर लेता है समझ जए एक उसके क्यारी बहुत बहुत परफेक्ट हो सकता है चाथकन डारिशन टेस्ट पे सवाल है question साथकन कि A और B एक जगह से एक दूसरे के बिपरीत दिसा में चलना सुरू करते हैं जहांसे यह दोनों चलना सुरू करेगा बिपरीत दिसा में आप तो यह दिसा नहीं दिया हुआ बाबू कि किस दिसा में चलता है बस understand कर लिजे A तीन किलोमेटर में चलो suppose करते हैं कि इधर मान लेते हैं A तीन किलोमेटर चलता है यहां से यहां ते मान लेते हैं कि दूरी तीन किलोमेटर है ठीक है और फिर B एक दूसरे के बिपरीत में चलता है तो यहां से यह तीन किलोमेटर माल लेते हैं ठीक है? A और B का हो गया तिन-तिन किलोमेटर चल गया दोनों को इसके बाद A दाएं मुड जाता है अब अगर A यहां से यहां A चल रहा थे A यहां से दाएं मुड करके दाइं मुड़ता है और 4 किलो मेटर चलता है A दाइं मुड़कर के आप देखें A यहाँ पहुंच गया है O से चला था A यहाँ 4 किलो मेटर दाइं मुड़कर 4 किलो मेटर चलता है तो था B दाइं मुड़ता है और 4 किलो मेटर बी भी दाइं मुड़ता है बीवी मेरा दाय मुड़कर कितना किलोमेटर चलता है? चार किलोमेटर ये डाइग्राम आपका बन गया बोलता है तो बताएए कि A और B के बीच कितनी दूरी है देखें ये दूरी निकालने के लिए बोल रहा है आपको यहां से ले करके बस और यहां से B लिख दे A B की दूरी आपको निकालने के लिए पूछ रहा है कितने असानी से हम लोग निकाल लेंगे? देख लिजे, क्या कर लेंगे? AO calculate कर लिजे, यहां से AO निकाल लिजे और AO का जितना value आगा, वही value AO का भी होगा, क्योंकि यह 4, यह 3, यह 3, यह 4 है तो कितना असानी से question बन जाएगा? तो हम लोग आउ बराबर क्या होजाएगा? AO बराबर, root under कितना? 4 का square, जोड़ कितना का square? 3 का square, 16, plus 9, root under, root under 25, under root 5 यह कितना kilometer आगया? 5 kilometer जब यह 5 kilometer तो यह भी कितना होगा? 5 kilometer होगा तो A से B की दूरी कितनी होगी? तो A भी बराबर क्या होगा? AO पलस, OB, यह कितना निकालने हैं? 5 और यह 5 से दोना का distance kilometer में, तो यह होगा 10 kilometer तो बहुत ही असान तरीके से जचाद के नैसे प्रसन बगाए सकते हैं मैं कई बार कर रहा हूँ कि केवल आरेक पर आप ना डरें अगर आप आरेक खिच पाने में काम्याब हो रहे हैं अच्छे सुन्दर आरेक आप बना सकते हैं तो आप मान के चलिएं कि पूरी जो कहानी आपकी है वो बहुत बहुत अच्छा होने वाला है आप पूरे चैप्टर आप बहुत अच्छे performance कर सकते हैं कई प्रसन आज आपके बीच में आ रहे हैं ये तो मुझे लगता है तीसरा ये चौथा कोसन होगा कई पड़ाओ पर आपको लेके चल रहे हैं और दूरी क्याद करने के लिए जम के प्राक्टिस करा दे रहे हैं क्लास में ताकि डिफरेंट कोसन पर प्राक्टिस किये हुए रहेंगे तो आप एग्जामनेशन में आप बहुत अच्छा performance कर सकते हैं लेकर चलते हैं आपको अगले परसन पर जादकेन जादकेन अगले परसन की ओर हैं हम सब कहता है कि पंकच 10 मीटर उत्तर की ओर चलता है तो पंकच को 10 मीटर उत्तर की ओर चला देते हैं पंकच 10 मीटर उत्तर की ओर चला गया चित्र आपको एकदम याद होना चाहिए डारिक्शन एकदम पूरा किलियर आपका पूरब, पस्चिम, उत्तर और दक्षिन ये एकदम किलियर होना चाहिए अब कहता है कि पंकस दस मीटर उत्तर के और चलता है पंकस को दस मीटर उत्तर के और चला दिलिया तब वह दाएं मुड़कर 20 मीटर चलता है यहां से वह दाएं मुड़कर 20 मीटर चलता है 20 मीटर चल गया फंकस वह फिर दाएं मुड़कर 25 मीटर चलता है अब देखें, यहां से वह 25 मीटर अब देखें यही सब ध्यान रखा जाता है यह 10 मीटर है तो 25 मीटर की लाइन लंबी होगी अब एक्दम यहां से ले करके यहां तक की दूरी कितनी है आपकी 25 मीटर है अब यह 20 हुआ तो यह भी कितना होगा 20 मीटर होगा यह 10 है तो यह भी कितना होगया 10 मीटर होगी किलियर मुलके 25 मीटर फिर वा बाय मुड़कर 15 मीटर चलता है, तब बाय मुड़कर 20 मीटर चलता है, फिर बाय मुड़कर 15 मीटर चलता है, यहां से बाय मुड़कर 15 मीटर, पंकस 10 मीटर उतर के और चलता है, तब बाय मुड़कर 20 मीटर चलता है, फिर बाय मुड़कर 25 मीटर चलता है, फिर बाय लोकर 15 चलता है, फिर यहां से वो 15 मिटर चलता है, तो यह ले ले लेते हैं, यहां से लेकर कर यहां तक, यह ले ले लेते हैं, 15 मिटर, ठीक है, तो देख लिजे, यह 10 था, तो यहां पर यह टोटल 25 था, यह 10 था, यह 15 है, तो यह भी कितना हो गया, 15 मिटर हो गया, तो 15 मिट 10 meter, přůörा 25 हो گیا, यहां सिहां तक का दूरी, यह 15 हो गया है, यह 15 हो गया, यह 15 हो गया, तो यह भी कितना हो जाएगा है? यह 15 है तो यह भी 15 हो गया, ले ले लेते हैं, देखते हैं, अगर काम आता है तो आएँम। है,. Ves vig 숨 है yanner है, इसी का दाट में कोई तथकीस दिशा में है, पंकज अपनी मूल स्थिती से, तो पंकज की मूल स्थिती कहा थी, बताईए, पंकज की मूल स्थिती यहा थी, तो इस इस्थिती में पंकज अपनी मूल स्थिती से कितनी दूर तथकीस दिशा में है, यहां से यहां तक कितना दूर तथकीस दिशा में कुछ है कोश्चन में दम बताइए यहां से हो गया यहां से 20 मीटर और 15 मीटर तो 25 कितना हो गया 35 और यह कौन से दिशा है यह दिशा कौन सी है पूरू है यह दिशा कुन सा है पूरू नहीं पंकज यहां खड़ा है न जिय भी यहां से यहां तक का दूरी कितना है यह 20 और 15 तो 20-15 कितना होगे 35 मीटर पूर, तो अंसर कितना होगे 35 मीटर पूर, तो छादकन, मैं वही बार बार आपको यही समसा रहा हूँ, कि अगर आरेक अच्छा खिचा जा सकता है, अगर आरेक सटीक खिच लिए गए, तो मैं नहीं समझता हूँ, कि आपको किसी भी परकार के ऐस प्रस्नों का जवाब दिया जाना चाहिए, so that कि आप ऐसे प्रस्नों को बहुत अच्छा से हल कर पाने में काम्याब हो सकते हैं, ठीक है ना, तो कोशन का आरेक अच्छा सिखिजिए, दिमाग में रखिए, कि जब 25 दिया हुआ है, ये 10 से तो ये 10 कर सकते हैं, ये 20 से तो य 20 कर सकते हैं, ये 15 है तो ये भी 15 होगा, ये 15 है तो ये भी 15 होगा, बहुत असानी से इसे कोशन बनाया जा सकते हैं, ज़रूर यही है कि हलके से कंसेप्ट ले करके ऐसे प्रस्नों को बढ़ा जाए, तो डारेक्शन टेस्ट में आपको मास्टर बनाने से कोई नहीं रोग सक करता है और आज के पूरी क्लास को हम दूरी निखाने के लिए सिखाई रहे हैं चलिए अगले पड़ा पर पुनहा आपको लेकर चलते हैं और अगले प्रसंद के और लेकर चलते हैं चादकन बहुत बहुत अच्छा कोशन पे हैं और आपको मैं सलाह दूँगा कि जब आप प्रैक्टिस घर में कर रहे होंगे तो इन सब प्रसंदों को हल करने के पहले अच्छी तरह से वीडियो को पाउच कर लिजेगा और उसके बाद ही इसका हल बनाईएगा तो कि क्या कहता है राकेश लामबा अपने नियत अस्थान से दच्छिन पूरू की दिशा में हमको पहले बताएं कि जहां आपको confusion होता है अपने एक अपने ड्रा कर लिजे एस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ हिंदी या इंगलिश में जो आपको अच्छा लगए वो ड्रा कर लिजे राकेश लामबा अपने नियत अस्थान से दच्छिन पूरू की दिशा में 10 मीटर चलता है कि दच्छिन पूरू की दिशा में रहो गई यह यह व Senin नहीं चलता है better here 10 मीटर चलता है तो के लिए रहो गया वहाँ से वह 20 मीटर की दिशा में 10 में 10 मीटर चलता है विर यहाँ से सपोस्कि कि यह को ऐ पहुचा थहाऑ और यहां से फिर वह दश्चिन पस्चिम, यह वला सौथ वेस्ट, यहां से दश्चिन पस्चिम, फिर यह 10 मीटर चलता है, देख लिज़े, अगर इस एंगल पे, अगर हम कहें, कि यहां से, सपोस कि यह बी पे पहुंचता है, यह वला, और इसके बीच में कितना डिगरी का यह एंगल बनेगा, बताएए तो 90 डिगरी का बनेगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा, डिरेक्शन टेस्ट मेंने आपको पहले ही सिखाया है, कि अगर अगल नहीं दिया हुआ है, अगर प्रस्ट में अगल का अभाव है, अंगल नहीं दिया हुआ है, तो आपको हमेश सीधे 90 डिगरी क्रिएट करेंगे, पॉंट्स की तरह से, क्योंकि मुणने के रिषा हमेशा सीधा होती है, जब तक ही प्रस्न में अंगल नहीं दिया हुआ हो, तो इन दोनों के बीच में 90 डिगरी का कौन बन गया, यहां तक आगा है, यह प्रस्न का प्रारंभी गुरूपता 10 मीटर चलता है यहां बे, तो बताएं कि अब वो प्रारंभी की स्थिती से किस दिशाव कितनी दूरी पर है, तो प्रारंभी की स्थिती इसका यह है, अंतिमिस्थिती इसका है, तो यह वला डिस्टिंस हम लोगो क्या करना है, निकाल देना है, तो आप देख रहे हैं कि right angle triangle create हो चुका है मेरा, सीधे सीधे हम लोग O भी निकाल लेंगे, तो O भी बराबर formula क्या होगा, root under O A का square, तो O A का square प्लस A B का square, A B का square कर लेंगे, O A मेरा 10 है, 10 का square, जोड़ A B भी 10 का square है, root under कर लेंगे, 100 प्लस 100 कर लेंगे, इसको root under कर देंगे, यह जागा 200, आए कर यह answer हो गया, खोज लेंगे, फटाक से 10 root 2 meter, अच्छा सॉरी, एक और question इसमें पूछ रहा है, बताएं कि अब प्रारमभी की स्थिति से किस दिसा वा कितनी दूरी पर दिसा अगर पूछ रहा है, तो प्रारमभी की स्थिति से वो कौन सा दिसा है, प्रारमभी की स्थिति इ आप निकाल लीजे, देखिए, केवल उत्तर का अंसर निकाल करके आपका नहीं निकालता है, क्योंकि उत्तर दो ठो आप्शन में दिया हुआता है, यहां भी और यहां भी, तो आपको इसा गनितिया हल निकालना था, इस समीकरन का mathematical solution निकालना था, mathematical solution निकालने के बाद आपको चलते हैं, आपको चलते हैं, आगया की ओर लेकर चलते हैं, बहुत सवागत करते हैं, इचात करने, बहुत बहुत अच्छे question पर पुनहाँ आपका सवागत कर रहे हैं, सुजय के घर से उसका विद्याल है, दस रूट दो किलोमेटर की दूरी पर उतर पस्चिम दिस सपोर्ज कीजे कि ये सुजय का घर है, इसको हम लोग ओ मान लें, ये सुजय का घर है, सुजय के घर से उसका विद्याले दस रूट दो किलोमेटर की दूरी पर उतर पस्चिम दिसा में हैं, फिर आपने डारेक्शन कीच लिजी, पूरा पस्चिम उतर दक्षिम, तो सुज सुजय के घर से उसका विद्याले दस रूट दो किलोमेटर की दूरी पर उतर पस्चिम दिसा में हैं, उतर पस्चिम यानि कि ये वाला, यहां से सुजय का घर जो है, इधर होगा, उतर पस्चिम के दिसा, यही होगा, इसका अधार पर उतर पस्चिम, यहां पर क्या होगा विद्ध्याले विद्ध्याले और ये क्या हो गया? सुजय का घर सुजय का घर बाद में चितर अगर अच्छा नहीं बनेगा तो इसको मिटा के फिर हम लोग कर लेंगे अच्छा से सुजय के घर से उसका विद्ध्याले 10 रूर 2 किलोमेटर के दूरी पर ये कुन सा दिशा हो गया? साउथ हो गया और यहां पर इसके पिताजी का कार्याले है और ये भी कितना है? 10 मीटर हो गया? 10 किलोमेटर है, ठीक है, ठीक है, ठीक है 10 किलोमेटर और ये है 10 रूर 2 किलोमेटर कॉश्ण था ना? दस किलो मेटर की दुरी पर पूरुंदी सामीश् miss सामलो, इसको डाइगोनली यहां पर मिला लेंगे, यह दिया हुआ तो 10 रूर 2 किलो मीटर, यह सुजय का घर हो गया, यह यहां पर मिल गया, काम किजिए, यह 10 किलो मीटर तो यह भी कितना होगा, 10 किलो मीटर, यह 10 किलो मीटर तो यह भी 10 किलो मीटर, यहां O से, यहां O स्टा पीता के कार्याले से सिन्यमा घर कितनी दूर वा किस दिसा में है, पीता के कार्याले से मतलब ये वदा, ये पूछ रहा है, ये डिस्टेंस कितना होगा और किस दिसा में, तो दिसा तो यहीं से दिख गया, यहां से ये दिसा कौन सा उत्तरपुरु में है, तो पहले उत्तरप पुरू का दो option है, यानि कि question बनाना पड़ेगा, अगर आपको थोड़ा सा आप यहां पे देख रहे हैं, O A, O A, यह 10 है, O A बराबर क्या हो जागा, A B, A B बराबर क्या हो जागा, B C, A B C बराबर क्या हो जागा, क्योंकि सब ही कितना मेरा है, 10 km है, हा न जी, तो सब बराबर हो गया, जब सब भी बराबर हो गया, तो यह वर्गाकार आकरिती बन गया, वर्ग के दोनों विकर्न आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ऐसा ही खली concept रखे, कि वर्ग के दोनों विकर्न का मान बराबर होता है, तो यह 10 रूट दो हो गया, तो यह भी कितना हो जाग A C raised to this A O square तो रुट अंडर कर लिजे A O square स्थी UNTED O C square so A O कितना है 10 square जो Batterी do C कितना है 10 square रुट अंडर कर देंगे यह 100 अज़ाएगा 200 और दो सो रुट अंडर रुट अज़ाएगा 10 root 2 डी • 10 root 2 क्या हो ज़ागा आपका किलो मिन्टर तो बहुत ही असान तरीके से चादगिन ऐसे प्रस्नों का जवाब दिया जा सकता है निकाला जा सकता है बस बरसती एक दम थूड़ा सापो कंसेप्ट अपने माइन पे होना चाहिए मैं कई बर कह रहा हूँ कि जब भी ऐसे प्रस्नों को आप जवाब देंगे वीडियो को पाउस करके अपने अस्तर से प्रस्न का जवाब देंगे उसके बाद प्रस्नों को हल करने का परियास करेंगे चादगिन आईए आपको अगले प्रस्ण के और ले करके फिर चलते हैं फिर एक दोठो दिल्चस्प पोजिशन और करवाते हैं तो छादकन अंतिम प्रस्ण पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं दिरेक्शन टेस्ट का दीशा संबंधी प्रस्णों के अंतिम प्रस्ण पर आपका स्वागत कर रहे हैं। चादकर ये पूरी कहानी क्या है? देख लिजे, सौरब सुकला एक निस्चित बिंदू से दो मीटर पूरू चलता है। पूरू के और चला दियो इसको दो मीटर पहें को दिकत। फिर दाइं और मुणकर पांच मीटर चलता है। यही सब दिमाग लगाना है हम लोको फिर यह पांच हो गया तो यह भी कितना हो गया मेरा? और थोड़ा सा बढ़ा कर लेजे है ना? आठ मिटर की लाइन और थोड़ा बढ़ा कर लेजे ठीक है? यह पूरा डिस्टंस कितना दिया हुगा? यह पांच है तो यह भी मेरा कितना हो गया? यहा तक यह पांच था तो यह भी कितना हो गया मेरा? पांच मीटर और यह फिर वह दाई उर मुड़ता है और 8 km चलता है, यह सौरी कितना यह था, यह 8 मिटर है ना, तब फिर दाइं और मुल करके 8 मिटर चलता है, यहां से फिर वो दाइं और मुल करके 8 मिटर चलता है, तो यह 5 था, यह 5 और यह 3 मिटर और ले लिजें यहां से, तो यह total distance कितना हो गया, 8 दिया हो भी है, मेरा 8 यहां से यहां तक आड़तिया हुआ है, आंति में फिर दाई और तेरा मीटर चलता है, यहां सफिर वो तेरा मीटर चलता है, तो देखिए इस कहानी के अगड़ हेंगे, यह वल अच्छे वर्दु आठ, यहां पर यह आठ हो गया, इधर कितना हो गया, पांच आपड़ा देजे, पां यह distance आपको ग्याद करना है, कि वो प्रारमभीक बिंदू से कितनी दूरी पर इस्थीत है, यह नहीं कहानी है, यह पूरा का पूरा, क्यार भी कुछ कहानी है, क्यार कुछ भी, तो प्रारमभीक बिंदू से अब वह कितनी दूरी पर इस्थीत है, तो यहां पर प्रारमभी बिंदू से आंते मुभा दाईयों अरमुलकर के तेरा मीटर चलता है फिर एक बार चित्र को अची तरój से समझ लिजे सौरप खुरप खुणी एक निश एक से describe जासा सौरप खुणी दिन दो मीटर दाईयों मुलग करके बिंदु से दो मीटर पूर की और चलता है फिर दाइव रूमल करके पांच मीटर चलता है तब फिर दाइव रूमल करके आथ मीटर चलता है तब फिर दाइव रूमल करके तब फिर दाइव रूमल करके तेरा मीटर चलता है वहीं पर यह हो रहा है यह जो हम लोगती तरली है अब यह यहां नहीं चलता है, यह एक एक्स्ट्रा लिखा गया है बस डारेट कोशन इतना है क्यानत में वह फिर दाई और मुड करके तेरा मीटर चलता है, तो बताएं कि प्रारंभिक बिंदू सोबह कितनी दूरी परिस्थित है और इसलिए हम सबों का जो फीगर है, वो ड्राउ हो पाने में थोड़ी मुस्किलों का शामना करना पड़ जा रहा है अब देखे कोशन क्या बन गया मेरा, कि सौरभ सुकला एक निश्चित बिंदू से दो मीटर पुरू चलता है पोशन में ये रॉंग लिखा गया थे चादियन, दो मीटर पुरू चलता है फिर वाद दाई और मुल करके पांच मीटर चलता है, तो सौरभ सुकला का निश्चित बिंदू से दो मीटर पुरू की और चलता है तो सौरफ सुकला का चलने का बिंदू यह है, उले लेते हैं, यहां से वो दो मीटर पुरु की और चलता है, चल दिया, दो मीटर पुरु की और चलता है, फिर वाद दाई और मुड़ करके पांच मीटर चलता है, यहां से वो दाई और मुड़ करके पांच मीटर चलता है, इ अंत में आप दाइं और मुड़ करके तेरा मीटर चलता है तो यह पांच है यहां तक यह तो पांच हो गया एक दम आख बंद के ले लिए और फिर यहां से आठा पांच कितना हो गया यह हो गया तो आठा पांच कितना मीटर हो गया है पर तेरा मीटर यह आपका पूरा चित् कितना होगा यही तो चित्र बन रहा था हम सब कोशन थोगा सा रॉंग लिखे वर दिसके कारण पगला रहते है हो गया अब हमको यह निकालना है तो देख लिए पाइथा का स्कॉर्स बन गया यह आठ का स्कॉर औ छे का स्कॉर दिश इस उकल टू एट का स्कॉर जोड छे का स अंडरूट अठी अठी चोउसट औ छे चेकतना च्छत तीस यह कितना हो गया हंडेड यह वैलू कितना हो गया दस तो मेरा दस कैसी मैंसर है का मीटर में यहां से यहां तो दूरी कितनी होगी दस मीटर तक लिए थोड़ा सा ध्यान लगा कर के चात किना एग्जामनेशन मे अगर आरेक पर जहां आपका हाथ फंस रहा है मैं आपको कई बर कहता हूँ जहां आपके आरेक पर हाथ फंसे वहाँ कोशन को दुबारा टन ओट कीजी कोशन को दुबारा देख लिजी और देख लिजी और देखर कि इसका हल निकाल पाने में आप काम्याब हो जाएंग त इस परकार से इसका अंसर कितना हो गया 10 मीटर तो 6 दिन हमने दीशा संबंधी प्रस्णों में डारेक्शन टेस्ट में हम सब दूरी निकालने कि कई पड़ाओं पर आज आपको कलास में लेकर के गये थे इन पड़ाओं पर आपने बहुत कुछ सीखा बहुत कुछ जाना बहुत कुछ समझा और आपने देखा कि किस परकार से दीशा और दूरी पे समन में अस्थापित करके ऐसे प्रस्णों का जवाब दिया जा सकता है दो कंसेप्ट साथी साथ आपका चलना चाहिए कि दीशा समंधी प्रस्णों में पहले आपके दीशाओं का ज़्यान जवरदस्ट होना चाहिए और साथी साथ दूरी Gyाद करना आपको बक्व भी आना चाहिए दूरी gyाद करने के लिए आपको तीन फ़र्मूलो बताये थे वर्ग की आकरिती की वर्ग की आमने सामने की सभी भुजाएं जो है वर्ग में बराबर होती है आयत के आमने सामने की भुजा बराबर होती है और साथी साथ जो होता है आपका जो समानांतर चतरबुज है, समलम चतरबुज है इन सब सब की जानकारी रखेंगे और उसके बाद आपको एक और फर्मुला याद रखना है जिसका नाम है पाइथोग औरस का थियूरम उसमें हैपोटेनस निकानने के लिए आपको बताया गया था कि परपिंडिकुलर का स्कॉार प्लस बेस का स्कॉार इस दो तीन कंसिप्ट के सहरे आप ऐसे परसनों का बहुत अच्छा से जवाब दे सकते हैं और डारेक्शन टेस्ट कर आप मास्टर और बातसाहत हासिल कर सकते हैं आपको याद हुगा छादगन कि जब हम सब अपने प्रिवियस क्लास पर थे जब डारेक्शन टेस्ट को हमने सुरू किया था तो मैंने आपको यही कहा था कि दीसा समद्धी प्लस में को भी बच्चा अच्छा कर सकता है बस उसको थोड़े से दीसा का ग्यान चाहिए और राइट और लेट मुणना उसे बहुत अच्छी तरह सा आता हो अगर वो इन चीजों पर सीख पाने में अपनी कामियाबी हंसिल रगता है वो बहुत अच्छा कर पाने में कामियाब होगा तो आप सबों को बहुत बहुत सागत करते हैं आज की क्लास भी हम सब यहीं पर समाब्ध खुसित करते हैं चादगन कल की क्लास हमारी अंतिम क्लास सेगी डारेक्शन टेस्ट की जहां पर आपको हम सैडो पढ़ाएंगे और सैडो पढ़ा करके चाया पढ़ा करके कल की क्लास हम सब डिरेक्शन टेस्ट की खतम करेंगे तो कल की बाते कल की क्लास में करेंगे आज की बाते यहीं तक करेंगे आप सब खुस रहिए मज़े में रहिए बहुत बहुत धन्यवाद बाबाई